Motorola दोस्तों 2022 के स्टार्टिंग में एक प्रीमियम फ्लैगशिप स्मार्टफोन को लॉन्च कर सकता है Motorola Edge 30 Ultra को। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली इस स्मार्टफोन को टीना पे स्पॉट किया गया था और भी दोस्तों काफी सारे सर्टिफिकेशन साइट पे ऑलरेडी सर्टिफाइड हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों कुछ टाइम पहले इस स्मार्टफोन का रेंडर्स इमेज लीक हो गया था, जो आगे आपके साथ वीडियो में शेयर करने वाला हूं। वैसे बताया जा रहा है दोस्तों कि चाइना में Moto Edge X के नाम से लॉन्च होने वाला है और ग्लोबल मार्केट और इंडिया में दोस्तों Motorola Edge 30 Ultra के नाम से आने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बात कर लेते हैं Motorola Edge 30 Ultra smartphone के डिटेल्स स्पेसिफिकेशन के बारे में, क्या कुछ आपको फीचर्स मिलने वाला है इंडिया में, किस price पर और कब तक यह स्मार्टफोन लॉन्च हो सकता है, ये सारी चीज़ों पे आगे आपके साथ वीडियो में बात करने वाला हूं। लेकिन उससे पहले दोस्तों चैनल पे अगर आप पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दिएगा। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं डिजाइन के बारे में। तो according to renders image Motorola Edge 30 Ultra smartphone का जो डिजाइन है दोस्तों आपको कुछ इस तरीका मिलने वाला है। रियर साइड में दोस्तों आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिलता है। 8.4 mm थिकनेस पे आने वाला 201 ग्राम का होगा ये स्मार्टफोन। इसके अलावा दोस्तों आपको रियर साइड में Triple Camera setup दिए गए, एलईडी फ्लैश लाइट आपको दिया गया है। फ्रंट साइड में दोस्तों आपको टॉप के सेंटर में एक सिंगल पंच होल डिजाइन के साथ आता है। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं स्पेक्स के बारे में। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों डिस्प्ले से। तो आपको 6.67 इंच का आपको एक AMOLED Display मिलने वाला है विथ 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का आपको सपोर्ट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, AMOLED display with 144 hertz refresh rate का आपको सपोर्ट मिलने वाला है, जहां पर आपको HDR10 plus certified होगा डिस्प्ले। टॉप के आपको सेंटर में एक सिंगल पंच होल डिजाइन के साथ आने वाला है। फ्रंट साइड में दोस्तों वैसे कौन सा प्रोटेक्शन यूज किया जाएगा इसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट मुझे लगता है दोस्तों कि आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिल सकता है। सिक्योरिटी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आपको फेस अनलॉक का फीचर्स मिल जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको एक इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट के साथ आएगा। इसके अलावा दोस्तों आप बात कर लेते हैं प्रोसेसर के बारे में। तो आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 898 के साथ आने वाला है। वैसे दोस्तों क्वालकॉम ने इस प्रोसेसर को अब तक अनाउंस नहीं किया है, बट बताया जा रहा है दोस्तों कि इसी महीने 30 नवंबर को लॉन्च हो सकता है। देखते हैं दोस्तों क्वालकॉम इस प्रोसेसर को कब तक अनाउंस करता है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे दो रैम वेरिएंट मिलने वाला है, एट जीबी और बारह GB along with one twenty eight GB और दो सौ छप्पन जीबी इंटरनल स्टोरेज के साथ आएगा। स्टोरेज और रैम सपोर्ट की बात कर लेते हैं दोस्तों, L P D D R five RAM का आपको सपोर्ट मिलने वाला है और U F S three point one storage type का आपको सपोर्ट दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर के बारे में। तो out of the box Android 12 के साथ आने वाला है, जहां पर आपको कस्टमाइज किया जाएगा माई यू आई 3.0 के साथ। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं कैमरा के बारे में। तो रियर साइड में आपको Triple Camera setup दिए गई, एलईडी फ्लैश लाइट आपको दिया गया है। जो प्राइमरी सेंसर है दोस्तों आपको 50 मेगापिक्सल का मिलने वाला है, साथ में आपको ओ I S का सपोर्ट मिल जाएगा। जो सेकेंडरी कैमरा है दोस्तों वो भी 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस होगा और जो थर्ड सेंसर है दोस्तों 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाएगा।
जहां से मैं बात करूं दोस्तों सेल्फी कैमरा के बारे में, तो फ्रंट साइड में आपको पंच होल में 60 मेगापिक्सल का मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, 60 मेगापिक्सल का यहाँ पे सेल्फी कैमरा मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों बात कर लेते हैं बैटरी के बारे में, तो आपको चार हज़ार सात सौ एम एच का मिलने वाला है, 68 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आएगा और बॉक्स में दोस्तों आपको 68 वाट का चार्जर मिल जाएगा। कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों। ऑब्वियसली आपको 5G का सपोर्ट मिलेगा, वाईफाई 6 के साथ आने वाला, ब्लूटूथ 5.2 का आपको सपोर्ट मिलेगा, स्टीरियो स्पीकर आपको दिया गया है। शायद से दोस्तों आपको 3.5 जैक यहाँ पर देखने को नहीं मिले। इसके अलावा दोस्तों आपको डुअल नैनो सिम कार्ड का सपोर्ट मिलेगा, एसडी कार्ड का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। और अब फाइनल दोस्तों बात कर लेते हैं price और launch date के बारे में, लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको एक बार और बताना चाहता हूँ, इंडिया और ग्लोबल मार्केट में दोस्तों Motorola Edge 30 Ultra के नाम से आने वाला है और चाइना में दोस्तों Moto Edge X के नाम से लॉन्च होगा। price के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, तो इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं कि किस price पे इस स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाएगा, लेकिन उम्मीद कर सकते हो दोस्तों कि सत्तर अस्सी हजार के आसपास में price होना चाहिए। वैसे आपको क्या लगता है दोस्तों, ये सारे स्पेक्स के साथ अगर आता है तो किस price पे लॉन्च हो सकता है, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अब दोस्तों बात कर लेते हैं launch date के बारे में, तो वैसे बताया जा रहा है दोस्तों कि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 898 इसी महीने 30 नवंबर को लॉन्च होने वाला है। तो उसके तुरंत बाद दोस्तों आपको चाइना में देखने को मिल जाएगा। मैं भी दोस्तों उम्मीद करो कि आपको दिसंबर एंड में या फिर आपको 2022 के स्टार्टिंग में 100% आपको चाइना में देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको ग्लोबल मार्केट और इंडिया में भी देखने को मिल जाएगा। इंडिया में ज़्यादा चांसेस है दोस्तों कि आपको फरवरी या फिर आपको मार्च महीने में देखने को मिल सकता है। आने वाले टाइम में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन आएगा इसी Motorola Edge 30 Ultra smartphone के रिगार्डिंग तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।